राम जी के गुणों का वरणन करते हुए महर शिवाल्मी की कहते हैं कथ्यन नास्त्वेए नित्यम अस्त्व ज्ञान तरिश्ववी राम जी सभी प्रकार के बृध्ध का सम्मान करते हैं और राम जी कैसे हैं? बुद्धिमान मधुरा भासी पुर्वभासी प्रियंबदह विर्यवान नच विर्येन महतास्वेन विश्मितह रामजी बुद्धिमान है और मधुरा भासी है और रामजी मीठा बोलते है पुरुव भासी, कोई परचित मिले तो हम सुनते हैं वो बोलेगा तब बोलूँगा नहीं नहीं, राम जी कोई परचित दिख जाए उससे जाकर पहले बाचित सुरू करते थे यह बेक्तित्तों में गुण होना चाहिए आप अहंकार में मत रहो, कि सामने वाला बोलेगा तब में बोलूँगा यदि परचित दिख जाए तो उससे पहले बाचित सुरू करो यह बेक्तित्तों में सदगुण होना चाहिए हमारे रामजी पुरो भासी थे और प्रियम बदह प्रियम बदह हमाने प्रिय बोलते थे देखिए हमारे शास्त्र कहते हैं सत्यम ब्रूयाद प्रियम ब्रूयाद न ब्रूयाद सत्यम प्रियम सत्य बोलो प्रिय बोलो लेकिन अप्रिय सत्य भी मत बोलो किसी की एक आख नहीं है या सत्य है उसकी एक आख नहीं है लेकिन काने को काना कहना अप्रिय सत्य है है की नहीं लंगडे को लंगडा कहना लंगडा तो है यो लेकिन उसको लंगडा संबोधन करना या अप्रिय सत्य है सत्य तो है लेकिन सुनने में प्रिय नहीं है इसलिए आप प्रिय सत्य भी नहीं बोलना चाहिए हमारे राम जी में ऐसे गुड़ है राम जी की कृपा हो जाए राम जी कृपा करें तो हम जीवों का भी बेडा पार हो जाएगा राम जी के इन गुणों को सुन करके और हम भी यही प्रार्थना करें हे राग हो हे रगुराई आप भी हमारे बाह को पकड़ लो जरा और हम भी पार उतर जाएं